सनी देओल के एक विडियो ने सोशल मेडिया पर हड़कंप मचा दिया भई एक विडियो में सनी देओल मुंबई की सडकों पर नशे की हालत में घोमते फिरते नजर आ रहे थे जिसके बाद फैन्स उन्हें बुरी तरह से ट्रोल कर रहे थे लोगों का कहना था कि गदर टू की सक्सेस अक्टर के सर पर चड़ गई है जिस वजह से अब वो अपना होश खो बैटे हैं और वो सडकों पर घूम नहीं रहे बलकि जूम रहे हैं लेकिन दोस्तों अब सनी देओल ने उस वारल विडियो के पीछे का सच बता दिया है दरसल उस वीडियो को देखने के बाद भी कई सारे लोगों का कहना था कि भाई ये किसी शूटिंग का हिस्सा भी हो सकता है तो आपको बता दे कि वो लोग जो ऐसा कह रहे थे वो बिलकुल सही कह रहे थे ये दावा बिलकुल ठीक था और इस बात को खुद अक्टर सनी देओल ने कनफर्म कर दिया है दरसल अपने सोशल मीडिया हैंडल अपने ट्विटर अकाउंट पर सनी देओल ने ये वीडियो पोस्ट किया जिसमें उस वीडियो का BTS शूट दिखाई दे रहा है सनी देओल के इस बार के वीडियो में सनी देओल के साथ साथ कैमरा परसन से लेकर पूरी टीम उनकी शामिल है जो साफ दिखाई दे रहा है कि भई वो वीडियो भी उनकी शूटिंग का हिस्सा था इस वीडियो को पोस्ट करते हुए सनी दियो ने लिखा अफवाओं का सफर बस यहीं तक वैल आपको बता दे इस पर फैन्स अपने रियक्शन्स दे रहे हैं फैन्स का कहना है कि जवाब मिल गया हीटर्स को सनी पाजिक के अक्टिंग सो गुड दट पीपल अक्चली बिलीव दाट तो महीं कुछ ने लिखा भाई नई बताना था कुछ दिनों तक हीटर्स को बोलने देते फिर मज़ा आता बताने में तो महीं कुछ लोग इसे काफी अच्छा पी आर मूव भी बता रहे हैं उनका कहना है कि भाई पहले वीडियो लीक करो और उसके बाद बस क्रियेट हो तो अपनी मूवी का अच्छा खासा प्रोमोशन कर दो फिलाल सनी दियोल के इस वीडियो पर फैंस अपने रियाक्शन दे रहे थे और कह रहे थे कि भाई आक्टर नशे की हालत में मुंबई में घूम रहे हैं लेकिन आपको बता दे ये खबरे बिलकुल जूटी थी उस वक्त भी रिपोर्ट्स का कहना था और अब खुद सनी दियोल ने इस बात को कन्फर्म कर दिया है कि भाई ये उनकी आने वाली फिल्म सफर की एक शूटिंग सीन का हिस्सा था फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही आपका इस बारे में क्या कुछ है कहना कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताइए साथ ही बॉलिवुड जूडी खबरों के लिए देखते रहें फिल्म बीट